वीवर्ज आज में आपको बताने वाली हूँ हर दिन पैदल चलने के स्वासलाब के बारे में गाइस यदि आप अपने शरीर से जुड़ी कई समस्याओं से छुटकारा पाने चाहते हैं तो आप रोज सुबह पैदल चलने की आदत को अपनी दिन चार्या में सामिल करें क्योंकि प्रती दिन पैदल चलने से दिल और जोड़ो समित कई पुरानी विमारियों से आप छुटकारा पा सकते हैं यदि आप भी अपने सरीर को चुष्ट दुरूस्त बना रखना चाहते हैं तो पैदल चलने के फायदों के बारे में जाने वजन घटाने में सहाया मोटापा आज की समय का एक ऐसा मुद्दा है जो हर जगद देखने को मिलता है आगे चलकर इसका असर आपके स्वास पर काफी बुरा पड़ता है यदि आप अपने वजन को कम करने के साथ सरीर को स्वस्त रखना चाहते हैं तो आज से ही नियमित रूप से पैदल चलने की आदर डाले हर छोटे छोटे कामों के लिए आप कार या बाइक चलने के अपक्चा पैदल चलने की आदर डाले पैदल चलने से ये सरीर की वजन को नियंतरित करता है और हमारे सरीर को फिट और संकरी रखने में मदद करता है कैंसर से लड़ने में सहायक कैंसर एक घातक बिमारी है जो सरीर पर गहरा असर डालती है यदि आप इस खतरनक बिमारी से छुटकारा पाना चाहते हैं तो पैदल चलने जैसे व्यायाम करें पैदल चलना नक केवल आपके वजन को कम करने मदद करता है बलकि ये कैंसर के खतरे को भी कम करता है इसके इसका प्रमुक कारण है हमारे खराब जीवन सैली इसलिए यदि आप मदुमे का इलाज घर बैटे करना चाहती है तो वैज्यानिक के नुसार आप एक दिन में लगवक 3,000 से 75-100 कजम रोज चले हैं पैदल चलने से रक्त शरकरा का इस्तर नियंत्री तरता है जिसे टाइप अब जियत तस जैसी सिकायत बढ़ने लगती है जिससे कॉलंग कैंसर भी हो सकता है इसलिए पाचन क्रिया को स्वस्त रखने के लिए उचित व्यायाम के साथ स्वस्त आहार लेना काफी महत्तोपूर है यादास में सुधा लाता है दिमेर्शिया एक नियूरो लॉजिकल य किने मैमोरी लॉज होने की समस्या होती है उन्हें अपने दयानिक कारियों को करने में बड़ी ही पैरिशानियों का सामना करना पड़ता है जिसका असर आपकी जीवन में भी पढ़ने लगता है यदि आप अपनी बुद्धी को तेज रखना चाहते हैं तो नियमित रूप स नंगे पाउं के साथ हरी हरी घासों में रोज चलना प्रारम करें इससे आपको भुल्ले की बिमारी दूरोगी और आप में आत्मिश्वास का निर्माड होगा